नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके ही चैनल socialbiku पर। दोस्तों, कुछ अपडेट्स निकल के आ रहे हैं E P S ninety five pensioners के हवाले, जो कि अठारह तीन दो हज़ार उन्नीस का अपडेट है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो अपडेट है अठारह तीन दो हज़ार उन्नीस का अपडेट है <clears throat> और ये बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको देने वाला हूँ। तो दोस्तों, आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि कोई भी आने वाला जो LATEST अपडेट है वो आपसे मिस ना होने पाए। तो आइए जानते हैं कि EPFO को ये जो लेटर लिखा गया है, EPFO को लिखा गया है, आप देख सकते हैं, और इसके लेटर में क्या कंटेंट लिखा गया है NAC के हवाले, ये भी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से अपडेट देने वाला हूँ। तो आइए देखते हैं जो भी अपडेट है इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको अपडेट दूंगा, और आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा दोस्तों, और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा ताकि इन्फॉर्मेशन जो है वो अधिक से अधिक लोगों तक पहुँच सके। तो आप देख सकते हैं ये अठारह का अठारह तीन दो हज़ार उन्नीस का अपडेट है और इसमें लिखा गया है E P S N S C के हवाले का ये अपडेट है जो कि EPFO को लिखा गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रति जो है माननीय अध्यक्ष central board of trustee EPFO तथा केंद्रीय श्रम एवं रोजगार मंत्री भारत सरकार को है। अब इसमें जो विषय है वो भी मैं आपको बता दूं कि इसमें जो विषय है वो है ईपीएस पेंशनर्स की मांगों मांग मंजूर करने हेतु। और अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर इसमें आपको बता दें कि सीबीटी की मीटिंग हुई थी इक्कीस दो दो हज़ार उन्नीस को, उसके मद्देनज़र इसमें अपडेट इसमें जो है ये लेटर लिखा गया है मीटिंग के उपरांत, और इसमें दो लोगों को ये चीज़ भेजा गया है, EPFO के ट्रस्टी को और श्रम एवं रोजगार मंत्री को। देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर आदरणीय महोदय, हमारे संगठन ने EPS 95 पेंशनर्स की मांग को मंजूर कराने करने हेतु पिछले दो सालों से तहसील स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक कई आंदोलन किए, जिसमें चार दो दो हज़ार सत्रह, माफ़ी चाहेंगे, चार बारह दो हज़ार सत्रह से दिनांक सात बारह दो हज़ार सत्रह, यहाँ पर आप देख सकते हैं दिनांक चार बारह दो हज़ार अठारह से दिनांक सात बारह दो हज़ार अठारह के दिल्ली आंदोलन व सत्ताईस दो दो हज़ार उन्नीस को जंतर मंतर पर प्रधानमंत्री कार्यालय तक मोर्चा भी शामिल है। आपके साथ कई बैठकें होने के बाद भी आपके द्वारा दिए गए आश्वासन आज तक पूरा नहीं किए गए हैं। इस कारण EPS 95 पेंशनर्स में रोष चरम सीमा पर है। यह रोष को प्रकट करने हेतु बुलढाणा महाराष्ट्र में महाराष्ट्र में जिलाधिकारी के कार्यालय के सामने इक्कीस बारह दो हज़ार अठारह से व भिंड मध्य प्रदेश में पंद्रह एक दो हज़ार उन्नीस से आज तक जो है भूख हड़ताल कंटिन्यूअसली जारी है ईपीएस पेंशनर्स की। अपनी मांगों को लेके वो सतत रूप से जो है अपनी जो मांगों को लेके सतत रूप से अपना जो अनशन है वो जारी रखे हुए हैं। विश्वसनीय सूत्रों से पता चला है कि इक्कीस दो दो हज़ार उन्नीस के सी सीबीटी मीटिंग में मिनिमम पेंशन तीन हज़ार रुपये करने की सिफारिश की गई है। तो ये इक्कीस दो दो हज़ार उन्नीस की जो मीटिंग हुई थी सीबीटी के EPFO का, यानी सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज़ की जो मीटिंग हुई थी, उसमें जो ईपीएस पेंशनर्स हैं उनकी मांग जो है वो तीन हज़ार रुपये करने की की गई है।
आपसे निवेदन है सीबी, अब देखिए यहाँ पर जो कमांडर अशोक राउत जी ने लिखे हुए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपसे निवेदन है, यानी सीबीटी से वो मांग करते हैं कि सीबीटी की बैठक बिना विलंब से शीघ्र अतिशीघ्र बुलाकर मिनिमम pension जो है सात हज़ार पाँच सौ रुपये किया जाए। साथ में महंगाई भत्ता को भी मंजूरी दी जाए। यदि महंगाई भत्ते को जोड़ने में कुछ तांत्रिक बाधाएं आ रही हों तो महंगाई भत्ते की राशि को मिनिमम pension में समाविष्ट कर pension राशि घोषित की जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर मेंशन किया गया कि विश्वसनीय सूत्रों के हवाले ये पता चला है कि जो ईपीएस pension है उनकी जो pension है वो तीन हज़ार रुपये कर दी जाएगी। लेकिन जो NAC है उनके मेंबर्स है उनकी मांग है कि ईपीएस पेंशनर्स का जो pension है वो सात हज़ार पाँच सौ किया जाए तथा महंगाई भत्ता भी उसमें ऐड किया जाए। तो आगे देखते हैं इसका ये पृष्ठ संख्या एक था और दूसरा जो खत लिखा गया NAC के द्वारा यानी कमांडर अशोक राउत जी द्वारा EPFO को, वो मैं आपको दिखाता हूँ। जी हाँ, तो अगर आप देखते हैं तो ये जो है उसका पृष्ठ संख्या दो है और ये भी आप देख सकते हैं कि NAC द्वारा लिखा गया ईपीएस नेशनल लिगेशन कमेटी के द्वारा है और EPFO को है। तो आप देख सकते हैं EPFO के दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार सत्रह के अंतिम पत्रों को जिसमें जिसके लिए सीबीटी व श्रम मंत्रालय की किसी प्रकार की मंजूरी नहीं ली गई, तुरंत वापस लिया जाए। यानी जिसमें जिसमें जो मांग की जा रही है तीन हज़ार रुपये करने की सीबीटी की मीटिंग के बाद, उसे तुरंत वापस लिया जाए और साथ ही साथ सभी ईपीएस पेंशनरों को तथा उनके पति पत्नी पति को मुफ्त वैदिक सुविधाएं दी जाएं। अब देख सकते हैं यहाँ पर ये तीसरी मांग थी। और चौथी की अगर हम बात करते हैं तो जिन सेवानिवृत्त कर्मचारियों को EPS 95 योजना में शामिल नहीं किया गया है उन्हें उसका सदस्य बनाकर pension योजना में लाया जाए तथा अन्यथा पाँच हज़ार रुपये की राशि pension के तौर पे दी जाए। तो ये मांगे चार जो है मुख्य रूप से बताई गई है कि ईपीएस पेंशनर्स के हवाले ये सब मांगे जो है पूरी करनी चाहिए सरकार को। आपको पता है कि सीबीटी यानी ये EPFO कहा जा रहा है सीबीटी के pension विषय में निर्णय लेने के लिए सर्वोच्च संस्था और आचार संहिता का इससे कोई भी संबंध नहीं है। साथ ही यह सभी जो है मांगे EPFO के pension फंड से ही पूरी की जा सकती हैं। आपसे नम्र निवेदन है कि उपरोक्त कार्रवाई कर हमें कृतार्थ करें। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कमांडर अशोक राउत जी जो हैं और वो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं NAC के, उन्होंने जो है खत EPFO को ये लिखा हुआ। तो ये बहुत बड़ी अपडेट थी जो कि आप लोग को बताना काफ़ी आवश्यक था। अब देख सकते हैं यहाँ पर इसमें जो प्रतिलिपि है वो सविनय सादर के साथ है। ये प्रतिलिपि इसकी एक एक जो कॉपी है वो भेजी गई है माननीय प्रधानमंत्री भारत सरकार को भी, माननीय सभी सीबीटी के सदस्यों को भी भेजा गया है, माननीय केंद्रीय भविष्य निधि आयुक्त भविष्य निर्वाहक निधि Bhikaji Cama place palace place New Delhi, इन सभी को एक एक कॉपी जो है भेजी गई है। तो आप देख सकते हैं कि जो अभी इससे आप बोल सकते हैं कि EPS 95 pensioners की जो मांग है, जिसमें इक्कीस दो दो हज़ार को मीटिंग हुई थी, जिसमें ये डिक्लेयर हो गया है कि ईपीएस पेंशनर्स को मिनिमम pension जो है तीन हज़ार रुपये की जाए।
परंतु जो NAC की मांग है, जो EPS NAC जो है, राष्ट्रीय संघर्ष समिति है, जी, जो कि ईपीएस पेंशनर्स की मांग को कंटिन्यूसली जारी रखा हुआ है, वो मांग कर रही है कि जो pension है ये सात हज़ार पाँच सौ किया जाए और साथ ही साथ इस पर महंगाई भत्ता भी दिया जाए। इसको इमीडिएट जो है सरकार द्वारा सीबीटी की मीटिंग बुला के इसको तुरंत तुरंत लागू करके जो है ईपीएस पेंशनर्स को कृतार्थ किया जाए। तो ये जो है बिल्कुल LATEST अपडेट था और ये इक्कीस दो दो हज़ार उन्नीस के सीबीटी की मीटिंग के बाद आप बोल सकते हो कि ये अभी बिल्कुल अठारह तारीख का ये मैंने आपको दिखा दिया। स्टार्टिंग में ही अठारह तारीख का ये अपडेट था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखना है कि चूँकि अब इसमें जो है, इसमें आप देख सकते हैं इस लेटर के हवाले ये भी खबर निकल के आ रही है कि इस पर आचार संहिता का कोई भी pension के ऊपर प्रभाव नहीं है। तो ऐसा आशा किया जा रहा है कि ये ईपीएस पेंशनर्स की मांग जो है सरकार द्वारा या ई माफ़ी चाहेंगे epfo द्वारा तुरंत सुन लेना चाहिए और सरकार को इस पर जल्द से जल्द कार्रवाई करते हुए ईपीएस पेंशनर्स की मांगों को जो है EPF तुरंत कार्रवाई करते हुए EPF epfo को उस pension को एक निश्चित जो ईपीएस पेंशन की मांग है उस सीमा तक बढ़ाने की कोशिश करते रहना चाहिए। तो अभी आप देख सकते हैं जो कि कमांडर ASHOK राव जी द्वारा लिखा गया था कि ईपीएस पेंशन की मांग को तुरंत पूरा किया जाए। तो ये एक अपडेट था दोस्तों जो कि आप लोग के साथ शेयर करना काफ़ी ज़रूरी था, तो मैंने आपको ये वीडियो के माध्यम से ये अपडेट जो है दिया है। तो हम आशा करते हैं कि ये जो जानकारी है आपको पसंद आई होगी और अपने राय जो है हमें कमेंट में दीजिएगा। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो भी LATEST अपडेट निकल के आता है ईपीएस के हवाले, pension के हवाले और जो भी अपडेट है जो कि NAC के द्वारा जो मांग की जा रही है उसके हवाले जो भी अपडेट निकल के आता है, हम सबसे पहले कोशिश करते हैं कि आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो बिल्कुल सटीक इन्फॉर्मेशन के साथ दिया जा सके। तो अब आपको बता दें, जैसा कि इससे पहले भी मैंने आपको अपडेट दिया हुआ था कि इससे पहले वाली अगर वीडियो आप देखते हैं तो उसमें भी मैंने आपको बता रखा था कि जो ईपीएस जो मीटिंग हुई थी, अगर आप अगर हिस्ट्री में जाके देखेंगे चैनल के उसमें तो वीडियो आपको मिल जाएगा, जिसमें ये पहले ही मैंने आपको डिक्लेयर कर दिया था कि जो EPFO है वो उसमें तीन हज़ार रुपये जो है pension करने की मांग कर रही है। और आपको मैंने पहले भी एक लेटर दिखाया था जिसमें कि श्रम एवं रोजगार मंत्रालय यानी संतोष गंगवार जी द्वारा जो पत्र लिखा गया था अरुण जेटली जी को, फाइनेंस मिनिस्टर को, जिसमें भी उन्होंने भी मांग किया हुआ था तीन हज़ार pension के लिए। हालांकि जो ईपीएस पेंशनर्स हैं जो उनकी मांग है वो सात हज़ार पाँच सौ करने की है, ताकि जो सरकार एक मिनिमम थ्रेशोल्ड पेंशनर्स के लिए बन सके। आज के समय में महंगाई काफ़ी अधिक है तो एक मिनिमम थ्रेशोल्ड पेंशनर्स के लिए बढ़ सके ताकि वो अपनी जो जीवन निर्वाह है वो सही तरीके से कर सके। तो ये चीज़ था। और जो कि आप अगर चाहें तो आप वीडियो के या फिर यहाँ पर आई बटन में जाके वहाँ पर भी देख सकते हैं जो हमने वीडियो पहले पोस्ट किया था, जिसमें हमने आपको ये जो श्रम मंत्रालय थे संतोष गंगवार जी का जो सीबीटी की मीटिंग से पहले इक्कीस तारीख का जो उनका अपडेट था वो मैंने आपको वीडियो के माध्यम से पहले भी शेयर कर रखा था। तो ये अपडेट निकल के आई थी। चूँकि अभी तक ये आप समझ सकते हैं कि आचार संहिता लागू होने के बाद कोई भी जो निर्णय था वो ऐसा नहीं है कि पेंशनर्स के ऊपर लागू नहीं होता है।
तो पेंशन्स जो कि चूँकि ये एक केंद्र एक संस्था है EPFO, ये पेंशन बढ़ा सकती है, तो ऐसा नहीं है कि जो पेंशन नहीं बढ़ सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। देखते हैं आने वाले समय में जो भी अपडेट निकल के आएगा हम फिर से आपके लिए लेके आएंगे सबसे सटीक इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों आपसे मिलते हैं फिर किसी नए अपडेट के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। हमें अपने राय जो है कमेंट में जरूर दीजिएगा, वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर भी जरूर करिएगा, ताकि शेयर इसलिए करते हैं ताकि जो इन्फॉर्मेशन है वो अधिक से अधिक लोगों तक फैल सके। और सब्सक्राइब तो जरूर कर लीजिएगा अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो। अगर सब्सक्राइब चैनल कर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा ताकि कोई भी अपडेट आपसे मिस ना होने पाए और एक यूनिटी जो है वो दिखती रहे समाज में। तो और साथ साथ आप बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि कोई भी जो वीडियो है वो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।